हेलो एवरीवन, मेरा नाम है आमिर और आप देख रहे हैं आपका प्यारा सा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है SMPS, माने seekho magar pyar se। और आज हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम क्वेश्चन बाकी के क्वेश्चंस करेंगे, जैसे कि क्वेश्चन टू रह गया था हमारा। सिंपल है, इस क्वेश्चन में आपको ये चीज दे रखा है कि ये जो तीनों लाइंस हैं वो पैरेलल है, है ना। देखो यहाँ पर ध्यान से देखो, A B C D parallel है, C D E F parallel है, इसका मतलब है कि तीनों ही एक दूसरे से पैरेलल है। एक तो ये चीज हो गई। दूसरी चीज अगर हम देखें, यहाँ पर रेशियो दिया हुआ है y अपॉन z का रेशियो दिया है थ्री अपॉन सेवन। तो जब भी हम रेशियो की बात करते हैं तो अगर हमें y अपॉन z का रेशियो दिया है तो y की वैल्यू चाहिए तो हम थ्री के मान लेते हैं, इसे के मल्टीप्लाई कर दो तो वो उसकी वैल्यू हो जाती है। उसी तरीके से z की वैल्यू क्या हो गई आपकी, सेवन के हो गई। अब सॉल्व कर लेते हैं। चलो यहाँ अगर आप देखें लाइंस पैरेलल हैं तो यानी कि इनके जो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल होंगे और अल्टरनेट एंगल्स होंगे वो इक्वल होंगे, ठीक है। अगर हम इसको एक एक करके नंबर दे देते हैं, चलो ये हो गया हमारा नंबर वन, ठीक है, हमें x की वैल्यू चाहिए और इसको हम कह देते हैं नंबर टू। बस इन दो नंबर को मानने से ही हमारा काम हो जाएगा। देखो कैसे, बता देता हूँ कैसे होगा। अगर हम बात करें एंगल y और एंगल वन की, एंगल y और वन की बात कर लेते हैं। एंगल वन और एंगल y इक्वल होंगे। कैसे इक्वल होंगे बता देता हूं क्यों, क्योंकि ये कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है। कैसे हैं? कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है, क्लियर है ये चीज? ध्यान से देखो, पैरेलल लाइन है, A C D parallel E F है, तो y और वन कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल हो गए, इसलिए इक्वल हो गए। चलो अब वन और z की बात करें, किस किस की बात करनी है? Angle one and angle z की बात करते हैं। तो ये क्या है, लीनियर पेयर बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं ये? लीनियर पेयर। तो इनका सम कितना होगा? Angle one plus angle two कितना होगा? 180 degree. Angle one plus Z angle, ये z है, 180 डिग्री होगा। अब अगर हम इस पे देखें, ध्यान से देखो, ये इक्वेशन वन कह लें और ये इक्वेशन टू कह लें, तो क्या एंगल वन और एंगल वाई इक्वल नहीं है? इक्वल तो है ही, तो बस काम हो गया हमारा। तो from one and two, from one and two, क्या चीज हमें देखने को मिल रही है कि angle y plus angle z is equal to 180 degree हो गया। चलो एक चीज और देख लेते हैं, अब बस सॉल्व करना ही बाकी है, आपका आंसर आ जाएगा। कैसे देखो, तो y की वैल्यू कितनी है हमारी, थ्री के, y की वैल्यू तो थ्री के है, z की वैल्यू सेवन के है, तो वो उनका सम 180 डिग्री, सेवन प्लस थ्री टेन के और 180, तो k का वैल्यू जो आ गया 18 डिग्री आ गया। अब k का वैल्यू हमारे पास 18 डिग्री आ गया, तो अब और आगे देख लेते हैं क्या करना है। K का वैल्यू आने से हमारे पास z का वैल्यू भी आ गया।
आ गया। तो z angle कितना हो जाएगा, सेवन के है तो सेवन इंटू एटीन करो, तो ये कितना इक्वल हो जाएगा, सात अट्ठे छप्पन एंड सात एकम सात और पांच बारह, वन ट्वेंटी सिक्स डिग्री हो गया। बस कमाल की बात है। देखो x और एंगल टू की बात करें, एंगल z और एंगल टू इक्वल हुए। कैसे इक्वल हुए? क्योंकि ये तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। देखो आपकी ए बी और ई एफ भी तो पैरेलल है, तो ये भी हम यहाँ सी पी लिख रहे हैं, corresponding C A corresponding angles हैं आपके। और अगर हम देखें एंगल टू और एंगल एक्स दोनों इक्वल है, क्यों? क्योंकि ये तो वर्टिकली अपोजिट है। कैसे हैं? Vertically opposite angles, V O A लिख रहे हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स को हम वी ओ ए लिख रहे हैं। तो जब एंगल टू और एंगल एक्स इक्वल हो गया तो हमने वैल्यू तो निकाल ही रखी है, तो हम इसको नंबर देते हैं आपका टू तो दे रखा था थ्री, और इसको हम मान लेते हैं फोर, और ये हो गया हमारा फाइव। तो from one three four five, from three four five five आपका जो है angle X one twenty six degree Celsius. आसान, कुछ भी नहीं करना है, बस आपको वही कंसेप्ट तीन याद रखने हैं, linear pair, alternate angle, corresponding angle और वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, आपका क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये भी बहुत आसान है। इस क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं कि इसमें एक्चुअली में दिया क्या है। आ, आपको दिया है कि भाई ए बी और सी डी पैरेलल है, A B C D parallel है और ई एफ आपका परपेंडिकुलर है, यानी कि ये 90 डिग्री एंगल है, ये 90 डिग्री है। अब दिया हुआ जी ई डी 126 है। जी ई डी की अगर हम बात करें, जी ई डी ये पूरा एंगल, ये ये पूरा एंगल आपका 126 डिग्री है। ठीक है, चलो अब आपको निकालना है क्या है, ए जी ई निकालना है, ए जी ई यानी कि ये निकालना है, इसको हम नंबर वन दे दे रहे हैं। ठीक है, नंबर देना आसान रहता है, इससे हमारे को क्या है क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है जल्दी से। ए जी ई निकालने हैं, ए जी ई एफ निकालना है। जी ई एफ की अगर हम बात करें तो जी ई एफ को हम नंबर टू दे दे रहे हैं। ठीक है, क्लियरली दिख रहा है, बहुत आसान है। और एफ जी ई की बात करते हैं, एफ जी ई यानी कि ये तीसरा एंगल हो गया हमारा। ठीक है, ये हमारा कौन सा एंगल हो गया, तीसरा एंगल हो गया, यानी कि वन टू और थ्री निकालना है तो निकाल लेते हैं, आसान है, आसान है बहुत ज्यादा। अगर हम देखें एंगल जी ई डी को, किसको देख रहे हैं, एंगल जी ई डी कितना है आपका 126। अब ये किसके इक्वल हो जाएगा एंगल ए जी ई, क्यों? सिंपल सा रेशियो है भाई, ए बी और सी डी तो पैरेलल है ना, A B parallel C D, तो इससे क्या पता चलता है ये कैसे एंगल्स हो गए, अल्टरनेट एंगल्स। कैसे हो गए, देखो ये एक ही लाइन पे है और अपोजिट साइड पे है। देखो मैं यहाँ ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, ये एक ही लाइन पे है, देखो एक ही लाइन पे है, और एक ये एंगल हो गया और ये एंगल हो गया, दोनों अपोजिट हो गए। तो इससे हमें ये क्या बोलेंगे, हम इन्हें वर्टिकल आपका अल्टरनेट एंगल्स बोलेंगे। अल्टरनेट एंगल्स को हम ए ए लिख रहे हैं, ठीक है, अल्टरनेट एंगल्स को हम ए ए लिख रहे हैं। चलो, तो इससे हमें ए जी ई का वैल्यू मिल गया, यानी कि पहला पार्ट हमारा सॉल्व हो गया। ए जी ई आपका कितना हो गया, 126 डिग्री। अब हम बात करते हैं जी ई एफ। जी ई एफ निकालना है हमें, क्या निकालना है, जी ई एफ निकालना है। चलो देखो, अगर हम बात करें इसकी, इस एंगल की बात करें, कौन से एंगल की, G E D. Angle G E D हमें क्या दिया हुआ है, देख लेते हैं। एंगल जी ई डी कितना दिया है हमें, 126 दिया है। और इसको हम कैसे लिख सकते हैं, दो हिस्से कर सकते हैं इसके, कैसे कैसे देखो, ये हो जाएगा आपका एंगल जी ई ई, जो कि हमारा एंगल 2 है, G E F plus angle G F E D हो गया। अब हमें ये निकालना है जी ई एफ, ये तो हमें पता ही है ना, गिवन ही है, ये 90 डिग्री है ना, इसकी वैल्यू 90 डिग्री है, सॉल्व कर लो। तो एंगल जी ई एफ यहाँ पे 126 is equal to angle G E F, और यहाँ पे 90 डिग्री दिया है, सॉल्व करो। अब ये उधर जाएगा तो माइनस होगा, angle G E F is equal to 126 minus 90 degree कितना हो जाएगा, सॉल्व करो, छः बारह में से नौ गई, नौ तीन बारह, छत्तीस डिग्री। आसान है, कुछ भी नहीं करना है, बस इतने से सिंपल से स्टेप्स आप यूज करते जाइए और आपका आंसर आ जाएगा। 126 माइनस नब्बे आपका 36 डिग्री आ गया। चलो अब अगला पार्ट कर लेते हैं हम। अगले पार्ट में हमें एफ जी ई के निकालना है, किसको निकालना है, एफ जी ई की निकालना है। चलो कैसे निकालना है यहाँ देख लेते हैं हम। नेक्स्ट पार्ट जो हमारा आया है एफ जी ई। अगर आपको याद हो, अगर हम देखें एंगल 1 एंड एंगल 2, ये क्या है, लीनियर पेयर है, एल पी लिख रहे हैं, लीनियर पेयर को हम एल पी लिख रहे हैं। तो आपको ये चीज तो पता है ना, लीनियर पेयर का सम 180 डिग्री होता है। एंगल 1 का वैल्यू 126 है, एंगल 2 बाकी है, बस हो गया। एंगल 2 180 माइनस 126 करोगे आंसर, 10 में से 6 गया आपका 4, 7 में से 2 गया 5, ये आंसर आ गया, सिंपल। ठीक है, चलो ये तीसरा क्वेश्चन भी हो गया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्या नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा चौथा पार्ट। अब इसमें बस हमें एक चीज करनी है, हिंट तो ऑलरेडी दे ही रखी है, हिंट दे रखी है, अगर आप हिंट को फॉलो करेंगे तो दो लाइन से ज्यादा का क्वेश्चन नहीं है। यहाँ पैरेलल ड्रॉ कर लिए हम, इसको पैरेलल ड्रॉ कर लेते हैं, इसका नाम दे देते हैं आ, एम एन दे देते हैं, एम और ये एन हो गया, ठीक है, ओके। अब अगर आप देखें आपका जो एस टी है, अगर हम देखें एस टी की बात करें तो एस टी हमारा जो है पैरेलल है किसके, हमारा जो एस टी पैरेलल है देखें तो, अ, पी क्यू पैरेलल है एस टी के, ठीक है। अब अगर हमने कंस्ट्रक्शन करा है, क्या करा है, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं that M N parallel S T, तो बस ये वन ले लेते हैं, ये टू ले लेते हैं, तो फ्रॉम वन एंड टू क्या हो जाएगा, फ्रॉम वन एंड टू आपका P Q parallel M N हो जाएगा। अब ये चीज करते ही हमारा काम बन गया। देखो कैसे, आपके लिए मैं डायग्राम दोबारा बना दे रहा हूँ। एक ये लाइन है ऐसे इस तरीके से, ये, ये है और एक हल्का सा ये है और ये है, ठीक है। चलो अब इनको मैं यहाँ पे ये 110 दिया हुआ है, ये आपका जो है 130 दिया है, ठीक है। चलो अब जबकि ये पैरेलल है P Q S T M N और ये कौन सा है आपका आर। चलो अब अगर ये 110 है, अगर आप देखें ये, ये 10 है 100, तो क्या ये पैरेलल नहीं होगा, इक्वल नहीं होगा ये वाला एंगल? इसको अगर हम वन नंबर दे देते हैं, इनको पहले तीन हिस्सों में दे देते हैं, ठीक है, ये वन टू थ्री। अगर हम बात करें पी क्यू क्योंकि पैरेलल है आपके एम एन के, तो इससे हमें क्या चीज पता चलती है कि जो आपका एंगल होगा P Q R, P Q R किसके इक्वल होगा angle, angle two plus angle three, क्योंकि ये क्या है वर्टिक आपके अल्टरनेट एंगल से, कैसे हैं वर्टिकल, ठीक है। सो कैसे लिख सकते हैं हम, angle P Q R is equal to angle two plus angle three, ठीक है। चलो तो लिख लेते हैं, एंगल टू प्लस थ्री लिख दिया, जो कि इक्वल होगा आपके वन वन जीरो डिग्री के साथ। कैसे, अल्टरनेट एंगल से, मैं अल्टरनेट एंगल्स को ए ए लिख रहा हूं, ठीक है। चलो अब अगर हम बात करें एस टी पैरेलल है आपके किसके, एस टी पैरेलल भी तो है एम एन के, तो उससे हमें क्या मिलेगा, एंगल आर एस टी किसके इक्वल हो जाएगा आपके, angle one plus angle two is equal to कितना होगा, one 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 three zero. बस अब, अब लीनियर प्रॉपर्टी यूज कर लो। क्या यूज करना है, लीनियर पेयर। अगर आप देखें तो angle one comma angle two comma angle three linear pair है। कैसे हैं, एल पी है। एल पी का मतलब है, दोबारा बता रहा हूँ, लीनियर पेयर है। अब ये हो गया, तो चलो बस सॉल्व कर लेते हैं हम कैसे।
ये चीज तो पता ही है ना, लीनियर पेयर का सम जो होता है 180 डिग्री होता है। तो angle one plus angle two plus angle three is equal to कितना होगा आपका, दोनों के सम के बराबर, आ, तीनों के आपका ये जो है क्या कहते हैं आपका, देख लो, वन एटी डिग्री के बराबर होगा। अच्छा, अब अगर आप देखें यहां से अगर हम देखें तो एंगल वन की वैल्यू हमारी कितनी आ जाएगी, angle one is equal to one thirty minus angle two, यही तो आना है। अब हमें एंगल टू निकालना है, एंगल टू भी निकाल लेते हैं। कैसे निकलेगा, वन एट्टी माइनस टू, देख लेते हैं एंगल, ठीक है। चलो, तो angle one is equal to one thirty minus angle two आया, plus angle two plus angle three is equal to one eighty degree, और ये और ये कट गया, तो बच्चा कितना, angle three is equal to one eighty minus आपका आ गया कितना, वन थर्टी, तो एंगल थ्री कितना आया, फिफ्टी डिग्री सेल्सियस। अब जब आपने फिफ्टी डिग्री आपने एंगल थ्री निकाल लिया और आपको पता था एंगल टू प्लस थ्री कितना है, मैं यहाँ रब कर दे रहा हूँ, एंगल टू प्लस थ्री कितना है आपका, देख लो, दिया हुआ एक सौ दस है, बस आंसर हो गया। देखो angle two plus angle three आपका एक सौ दस था, ये तो वैल्यू आपने निकाल लिया, तो एंगल टू कितना होगा, एंगल टू हो जाएगा आपका एक सौ दस माइनस पचास, जो कि हो जाएगा साठ डिग्री सेल्सियस। बस हो गया। इस तरीके से हमारा एंगल टू या फिर ये कह।